Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर अस्तर वाला ब्लाउज सिलना सिखाएंगे। तो सबसे पहले मैंने मैन कपड़े को लिया है, इसकी सीधी साइड नीचे की तरफ रखी है और इसके ऊपर हम यहाँ पर अस्तर वाले पल्ले को रखेंगे, ठीक है। और रखने के बाद हमें पूरे में सिलाई लगा देनी है। और दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने इसकी कटिंग करी थी, तो अगर आप लोगों ने कटिंग की वीडियो नहीं देखी है तो आप लोग कटिंग की वीडियो भी ज़रूर देख लें, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से अस्तर वाले ब्लाउज को बनाया है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है, बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग भी कर दिया है। अब हम इसमें क्या करेंगे, पलेटें सिलेंगे, ठीक है। आगे वाले पल्ले में हमें चार पलेटें सिलनी होती हैं। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने एक पल्ले में प्लेटों को सिल लिया है और इसी तरीके से मैंने दूसरे पल्ले में भी पलेटें सिली हैं। तो अब हम यहाँ पर इस पल्ले को सीधा रखेंगे और इस वाले पल्ले में हमें बटन वाली इस तरह से पट्टी सिलेंगे। तो पट्टी को इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे और सीधी तरफ से हमें सिलाई लगा देनी है। एक सिलाई इसमें और लगा देंगे और बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे। अब हम यहाँ पर नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो आधा इंच का मार्जिन छोड़ के बारह इंच पर निशान लगा देंगे और इतना ही फोल्ड करके हमें सिलाई लगा देनी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिलाई को भी लगा दिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, दूसरा पल्ला लेंगे और इसको सीधा रखेंगे। इस वाले पल्ले में हमें काज वाली पट्टी से लेनी है, तो अस्तर वाली पट्टी को रख के यहाँ पर सीधी सिलाई लगा देंगे और इसमें एक दाब सिलाई लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर इसको भी फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे और नीचे से भी फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है। तो हमने यहाँ पर फोल्ड करके सिलाई को लगा दिया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर दोनों पल्ले को बराबर करेंगे और बीच में भी सिलाई लगा देंगे। इस सिलाई को हम बाद में निकाल देंगे फिटिंग करने के बाद। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, फिटिंग वाला निशान लगाएंगे। तो कमर की चौड़ाई हमारी अट्ठाईस इंच है, अट्ठाईस को आधा करेंगे तो चौदह इंच पर निशान लगा देंगे। और सीने की चौड़ाई हमारी चौंतीस इंच है, तो चौंतीस को आधा करेंगे तो सत्रह इंच पर निशान लगा देंगे। फिर इस तरह से दोनों निशान को मिला देंगे। तो हमने यहाँ पर निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर पीछे वाले पल्ले को तैयार करेंगे। तो जो हमारा मैन कपड़ा और अस्तर वाले पल्ले को इस तरह से रखेंगे।
और इसमें हमें बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगा देनी है। तो हमने यहाँ पर पूरे में सिलाई लगा दी है और बचे हुए कपड़े की भी कटिंग कर दी है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, दो प्लेटें सिल लेते हैं, ठीक है। पीछे वाले पल्ले में हमें दो प्लेटें सिलनी होती हैं। अब हम यहाँ पर नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो आधा इंच का मार्जिन छोड़ के बारह इंच पर निशान लगाएंगे और इतना ही फोल्ड करके हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने सिलाई को भी लगा दिया है। इसकी सीधी साइड ऊपर की तरफ रखेंगे और आगे वाले पल्ले की सीधी साइड नीचे की तरफ रखेंगे। तो आधा इंच का मार्जिन छोड़ के शोल्डर सिलेंगे और इसी तरीके से दूसरे शोल्डर को भी सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरे शोल्डर को भी सिल लिया है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, blouse की फिटिंग करेंगे। तो दोनों पल्ले को बिल्कुल एक बराबर रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। इसी तरीके से दूसरी तरफ भी हमें सिलाई लगा देनी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने दोनों तरफ से सिलाई लगा दी है। साइड में हमें सफाई के साथ कटिंग कर देना है और इसमें कट लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, पाइपिंग सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने पट्टी को कुछ इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा दी है, ठीक है। अब हम यहाँ पर पल्ले को सीधा रखेंगे और इसके ऊपर हमें कुछ इस तरह से और भी पट्टी को रख लेना है। रखने के बाद हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो पूरे गले में हम यहाँ पर और भी पट्टी को सिल लेते हैं। बची हुई पट्टी की कटिंग करेंगे। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे, ठीक है। और फोल्ड करके हमें सीधी तरफ से सिलाई लगानी है। तो इस तरह से हमारी पाइपिंग बनती जाएगी। उल्टी तरफ से हमें फोल्ड करना है और सीधी तरफ से सिलाई लगानी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने पाइपिंग को सिल लिया है। देखिए कितनी गोल पाइपिंग हमारी बनी है। तो इसी तरीके से आप भी पाइपिंग बना सकती हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, बाजू सिलेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर मेन बाजू को लेंगे और इसके ऊपर अस्तर वाली बाजू को रखेंगे और उसके बाद में हमें दोनों को कुछ इस तरह से फोल्ड करना है और फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे।
तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है, बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग भी कर दिया है। अब हम इसमें क्या करेंगे, उसी तरह से लेस को भी सिल लेते हैं। इसमें हमें एक सिलाई और लगा देनी है। तो हमने यहाँ पर एक बाजू को तैयार कर लिया है और यहाँ पर मैंने blouse को लिया है। इसमें मैंने थोड़ी सी सिलाई उधेड़ दी है बाजू सिलने के लिए। फिर हम यहाँ पर बाजू को कुछ इस तरह से नाप लेते हैं, ठीक है। और नापने के बाद हमें सिलाई लगानी है। आधा इंच का मार्जिन छोड़ के हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिलाई को भी लगा दिया है। इसमें हमें डबल सिलाई लगा देनी है। और उसके बाद में अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, बाजू की फिटिंग करेंगे। तो बाजू की मोरी हमारी साढ़े पाँच इंच है, तो साढ़े पाँच इंच पर निशान लगा देंगे और इसी निशान के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैंने एक बाजू को सिल लिया है और इसी तरीके से हम यहाँ पर दूसरी बाजू को भी सिलेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने दूसरी बाजू को भी सिल लिया है और इस तरह से जो हमारा अस्तर वाला ब्लाउज है वो सिलकर तैयार हो गया है। और इसी के साथ में मैंने देखिए लटकन भी बनाए हैं। तो लटकन किस तरह से बनाते हैं तो इसकी मैंने अलग से वीडियो बनाई है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.